इस Short Film और कैमरा फेस करने से उनकी कॉन्फिडेंस लेवल बिल्कुल बुलंद हो गई थी और उनका कम्युनिकेशन स्किल भी बहुत अच्छी तरह से डेवलप हुआ था। और जिन जिन सब्जेक्ट्स पे मैंने Short Film बनाई, उसी विषय को लेकर बच्चों में बहुत ही पॉजिटिव एटीट्यूड, उनके बिहेवियर में पॉजिटिव बदलाव पेरेंट्स ने भी देखे और पूरे School के Teachers ने भी देखे।
नमस्कार साथियों, Digital Teacher Ki Kahani के इस एपिसोड में आप सभी का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। सोचिए आप किसी फिल्म में हीरो होते और किसी फिल्म में डायरेक्टर की भूमिका में होते और किसी फिल्म में एक प्रोड्यूसर होते, तो आप कैसा महसूस करते? आज के इस एपिसोड में मैं आपको एक ऐसे शख्स से मिलवाने जा रहा हूं जो अपना अध्यापन कार्य तो करवा ही रहे हैं, साथ में बच्चों के साथ Short Film भी बना रहे हैं और बच्चे अलग-अलग किरदार की भूमिका में रहते हैं। इनको The Winner, Vote For India, Ghar Wapsi जैसी फिल्मों के लिए अवार्ड भी मिले हैं। ये अपने आप में एक अनूठी पहल है जहां बच्चे acting, script writing, public speaking, technology तो सीख ही रहे हैं, साथ में संवैधानिक एवं सामाजिक मूल्यों की जागरूकता पर भी काम कर रहे हैं। तो चलिए जुड़ते हैं Ghevarikar Umesh जी से, जो अभी Padmabhushan Balasaheb Bharde High School Shevgaon Ahmednagar Maharashtra में एक शिक्षक के रूप में कार्यरत है। नमस्ते सर, स्वागत है आपका Digital Teacher Ki Kahani के इस एपिसोड में।
नमस्ते नमस्ते। I am very thankful to you and your creative organization that you have invited me in such a prestigious talk show. So नमस्कार, मेरा नाम Ghevarikar Umesh गोपीनाथ, मैं बीएससी बीएड हूँ। Ahmednagar जिले में Shevgaon तालुका है, वहाँ पे Padmabhushan Balasaheb Bharde High School, इस हाई School में 23 साल से एज एन assistant teacher कार्य कर रहा हूँ। और शुरू से ही मुझे ऐसा महसूस हुआ कि Short Film या लघुपट जिसे हम कहते हैं, तो उसको एज अ टीचिंग एड हमने इस्तेमाल किया तो शायद हम शिक्षा बच्चों तक बड़े अच्छे तरीके से पहुंच पाएंगे। इसलिए मैंने 2008 से Short Film ये एक टीचिंग एड जैसा इस्तेमाल करना शुरू किया और उसके रिजल्ट भी मुझे बहुत अच्छे मिले हैं। मेरे स्टूडेंट के साथ जो पहली Short Film मैंने बनाई थी The Winner, जो राष्ट्रध्वज सम्मान के बारे में मैसेज देती है, तो उसे 2009 में Ahmednagar जिले के Mitra राज्य स्तर लघुपट महोत्सव Short film festival में सेकंड प्राइज मिला था। फिर मतदान जन जागृति के विषय में मैंने स्टूडेंट के साथ जो Short Film बनाई Vote For India, वो एक मिनट के ही Short Film है, उसे 2010 में Short film festival में फर्स्ट प्राइज मिला था। Ghar Wapsi ये जो Short Film है, इसे My Mumbai लघुपट महोत्सव Short film festival में 2013 साल में स्टेट लेवल में जो फाइनल 5 Short film चुनी गई थी उसमें वो सिलेक्ट हो गई थी। और The Winner, ये जो मेरी पहली Short Film थी उस पर आधारित full length Marathi feature film Majh Bhirbhir, जो मराठी के जाने माने डायरेक्टर और राइटर है योगेश सोमन, उन्होंने प्रोड्यूस की थी और उस उन्होंने डायरेक्शन किया था और वेटरन एक्टर विक्रम जी गोखले ने उसमें प्रमुख किरदार निभाया था। तो ये फिल्म IFFI, जो बहुत ही बड़ा फेस्टिवल इंडिया का होता है, उसमें मराठी स्ट्रीम में IFFI 2015 के लिए सिलेक्ट हुई थी। तो ये मेरा छोटा सा परिचय है।
हम इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं। उमेश जी, आपने जो शिक्षण प्रक्रिया है उसको इनोवेट करने का काफी प्रयास किया है, जितनी हमें आपके बारे में जानकारी है। आपने जो भी प्रयास किए उसमें से तीन कोई ऐसे प्रयास जो आ, आपको लगता है कि काफी प्रभावी रहे हैं बच्चों के सीखने सिखाने में।
तो शिक्षा में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करने की बात जब मैंने सोची तो मैंने पहला जो नवाचार किया वो लघुपट या Short Film बनाना, जो as an teaching aid short film कैसे काम कर सकती है। तो बच्चों को फिल्म देखना, फिल्म के बारे में बातें करना अक्सर बहुत अच्छा लगता है, उनकी रुचि फिल्म में ज्यादा होती है और अगर हम उनसे उनकी भाषा में बात करें तो हम उनके मित्र बन सकते हैं। इसलिए हमने Short Film का इस्तेमाल इसलिए किया कि इसके माध्यम से हम बच्चों का कौशल्य विकसन कर सके और इसका दूसरा उद्देश्य ये था कि बच्चों का School के प्रति लगाव बढ़े, ड्रॉप आउट की समस्या कम हो और बच्चों का सर्वांगीण विकास हो। इसलिए हमने short film as an educational aid ये नवाचार शुरू किया 2008 में। दूसरा जो नवाचार मैंने किया वो कम्युनिटी रेडियो के माध्यम से ऑडियो लेसन डिलीवर करना। जब ये कोविड सिचुएशन शुरू हुई मार्च से, तब तो एक्चुअल Education बिल्कुल बंद ही हो गया था। उसको जो ऑप्शन दिया था वो ऑनलाइन Education का, लेकिन जो बच्चे गरीब होते हैं या वंचित समुदाय से होते हैं उनके पास मोबाइल भी नहीं थे, पर उनके पास रेडियो जरूर था। और उसी दौरान मैंने महामहिम पंतप्रधान नरेंद्र जी मोदी की मन की बात के बारे में सुना, तो मुझे लगा कि देश के प्रधानमंत्री देश के हर नागरिक से जुड़ने के लिए अगर रेडियो का इस्तेमाल करते हो, करते हो, हो तो मैंने शिक्षा को पहुंचाने के लिए रेडियो का इस्तेमाल करना चाहिए। तो उस उनसे मैंने प्रेरणा ली और मैंने मोबाइल पे ऑडियो लेसन्स रिकॉर्ड किए और Ahmednagar और औरंगाबाद ये दोनों जिलों में जो एफएम रेडियो सेंटर है उससे मार्च से लेकर जुलाई तक हर संडे को ये मोबाइल्स लेसन हमने डिलीवर की। तो ये दो एफएम सेंटर जो है इनकी श्रोता संख्या कुल मिला के दो दो लाख यानी चार लाख हो गई। सो कम से कम पचास हजार Students, शिक्षक और पेरेंट्स, इन तक हमने शिक्षा कोविड काल में इसी नवाचार के माध्यम से पहुंचाने में हम सक्सेस हुए। तो ये दूसरा नवाचार है। और तीसरा जो है वो चालता बोलता नाम की एक प्रश्नावली या प्रश्न मंजूषा। अक्सर School में हर पंद्रह दिन बीस दिन के बाद कोई तो भी एक फंक्शन होता है और ये फंक्शन बिल्कुल एक उसका सेटअप बना होता है, तो बच्चे बिल्कुल बोर हो जाते हैं, उनकी रुचि उसमें नहीं रहे। तो इसलिए मैंने ऐसा किया कि बच्चों के बीच में जाके उनको तीन सवाल उनसे करने हैं और तीनों सवालों के जवाब जो बच्चा सही देगा उसको एक मेडल हमने जगह पे देना है और मोबाइल पे इस सारे प्रोग्राम का शूट करना है। इसकी प्रेरणा दूरदर्शन सह्याद्री पे जो चाल, चालता बोलता नाम की एक सीरियल या एक प्रोग्राम चलता था उससे मैंने ली। और फिर School में जो भी साइंस डे हो, लिटरेचर डे हो या रिपब्लिक डे हो, तो उसी दौरान ये चालता बोलता प्रश्न मंजूषा मोबाइल रिकॉर्डिंग के माध्यम से मैंने की और बच्चों को ये बहुत पसंद आया, उन्होंने इसे बहुत अप्रिशिएट किया और बढ़ चढ़ के इसमें हिस्सा भी लिया। तो ये तीन नवाचार मैंने अपने School में इंट्रोड्यूस किए थे।
आपने तीनों ही ऐसे सॉल्यूशन निकाले हैं ना जो एकदम से ग्राउंडेड हैं और जिनके ऊपर तुरंत लग के काम किया जा सकता है। काफी इंटरेस्टिंग आइडिया आया है आपके दिमाग में। हम जानना ये चाहेंगे कि जब आपने ये इनोवेशन लेके आए हो तो उससे बच्चों के सीखने में कोई विजिबल आपको चेंज, कुछ बदलाव नजर आया है? वो बच्चों के सीखने में हो सकता है, बच्चों के School आने में, कोई भी ऐसा इम्पेक्ट जो आप देख पाए इन दिनों में इनोवेशन करने के बाद?
हाँ, यो पहला जो इनोवेशन जो Short Film का था उसका इम्पैक्ट जो मैंने ऑब्जर्व किया और हमारे सभी School के टीचर ने भी और पेरेंट्स ने भी जो ऑब्जर्व किया वो ऐसे थे कि जिन जिन बच्चों ने Short Film मेकिंग में हिस्सा लिया तो उनका नामांकन बढ़ा था और बच्चों के ड्रॉप आउट का रेट बिल्कुल कम हो गया था। बच्चों की जो रुचि है वो School के प्रति और उस सब्जेक्ट के प्रति भी बहुत अच्छी तरह से बढ़ी थी। बच्चे School में बहुत रुचि लेकर और दिल से लगाव से पढ़ने लगे थे। दूसरी बात यह है कि बच्चों में जो संवाद कौशल्य है तो उनकी कॉन्फिडेंस लेवल इस Short Film और कैमरा फेस करने से उनकी कॉन्फिडेंस लेवल बिल्कुल बुलंद हो गई थी और उनका कम्युनिकेशन स्किल भी बहुत अच्छी तरह से डेवलप हुआ था। और जिन जिन सब्जेक्ट्स पे मैंने Short Film बनाई उसी विषय को लेकर बच्चों में बहुत ही पॉजिटिव एटीट्यूड, उनके बिहेवियर में पॉजिटिव बदलाव पेरेंट्स ने भी देखे और पूरे School के Teachers ने भी देखे। बच्चों को एक्टिंग और Short Film में करियर बनाने का मौका मिला। मेरे Short Film में जो बच्चे पार्टिसिपेट जिन्होंने किया था उन, उनको आकाशवाणी में अ, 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 उनको बुलाया गया। कुछ विद्यार्थियों को दूरदर्शन पे चांस मिला और कुछ Students को हिंदी मराठी फीचर, दो या तीन मराठी feature film में इस Short Film से जुड़े फिफ्टीन से ट्वेंटी बच्चों ने मराठी feature film में भी काम किया। तो Short Film के माध्यम से हमने बहुत सी सामाजिक जन जागृति भी की, क्योंकि हमने सब्जेक्ट ही ऐसे चुने थे, जैसे कि वोटिंग परसेंटेज बढ़ाना, बाल विवाह की समस्या या राष्ट्रध्वज सम्मान या बच्चों का भाव विश्व और ड्रॉप आउट स्टूडेंट। तो ये सब्जेक्ट मेरे हिसाब से सामाजिक स्तर पर इन सब्जेक्ट्स में बहुत ही अच्छी तरह से समाज जागृति करने में भी हम सफल रहे। दूसरा जो नवाचार था ऑडियो लेसन्स का, उसको जैसे मैंने पहले ही बोला कि पचास हजार Students, पेरेंट्स और Teachers तक हमने कोरोना का जो लॉकडाउन था, School बंद थे, पढ़ाई बंद थी, लेकिन इसी माध्यम से रेडियो का इस्तेमाल करके हमने पढ़ाई अखंडित शुरू रखने में भी हम सक्सेस हुए थे।
जी।
और तीसरा जो है, उससे तो बच्चों को पढ़ाई में बहुत रुचि पैदा हुई, जिसे हम आनंददायी शिक्षण पद्धति कहते हैं, या उनकी लगन, उनकी रुचि बढ़ी। और एग्जाम जिसको हम इवैल्यूएशन बोलते हैं, तो इवैल्यूएशन और एग्जाम का जो तनाव रहता है, तो उससे अलग होके बिल्कुल उसको मालूम ही नहीं है कि अभी मुझे एग्जाम देना है, और वो फट से अगर तीनों सवाल के सही जवाब देता है, तो हमने आंखें मूंद कर ये विश्वास करना चाहिए कि ये बच्चा, ये बंदा सही तरह से पढ़ रहा है। तो एक आनंददायी तरीके से पढ़ाई में भी इम्प्रूवमेंट ये तीनों नवाचार से हुई थी।
तो सर जो Short Film की बात की, बच्चों को आप कह रहे हैं कि इस तरीके के कौशल इम्प्रूव हो रहे हैं, तो क्या Short Film आप बच्चों के साथ मिलकर बनाते हैं?
जो भी करना है, नवाचार हो या शिक्षा में जो भी करना है, उसका सेंटर तो बच्चे ही रहते, उनके लिए ही करना है सभी। उसकी जो मेथडोलॉजी थी या कृतिक्रम था, तो वो कुछ ऐसे तरीके से था कि पहले तो सब्जेक्ट कौन सा, किस विषय पर हमें Short Film बनानी है वो तय करना। तो वो तय करते समय बच्चों के साथ बात करके उनके सुझाव लेके ही सब्जेक्ट हमने तय किए थे। स्क्रिप्ट डेवलप करना उस पे, तो स्क्रिप्ट डेवलपमेंट में भी बच्चों का क्रिएटिव सहभाग हर टाइम रहता था। फिर उस फिल्म में कौन सा रोल कौन सा बच्चा करेगा, तो डायरेक्टर की भूमिका भी बच्चों का सुझाव लेके ही मैंने किए थे कि बच्चे, उन्होंने बोला कि ये अच्छा रोल करे, ओके उसको दे देते। तो उनको ये, उनके मन में ये विश्वास आया था कि मेरे विचार को या मेरा भी मत यहाँ पे महत्वपूर्ण है, तो वो जुड़ जाते थे। फिर ये होने के बाद हमने हमारे School में ही लोकेशन बनाए थे, School में ही सब शूटिंग किया। शूटिंग के बाद जो एडिटिंग रहती है, वो एडिटिंग कैसे करनी है वो बच्चों के साथ ही मैंने भी सीखा बच्चों के साथ। और फिर जो फिल्म बनी, ये तीन मिनट, चार मिनट या पांच मिनट की वो फिल्म होती थी, तो वो पहली टाइम, पहली बार बच्चों के साथ स्क्रीन पे देखना, तो ये बहुत ही आनंद देने वाला वाले क्षण थे, जिसे मैं कहता हूँ कि मेरे जिंदगी के बहुत ही यादगार लम्हे ये सारे क्षण हैं। तो इसी प्रकार से ये Short Film हमने बनाई थी।
काफी मतलब अलग तरीके से आपने सोचा है चीजों को। आ, सर वैसे आप कौन सा विषय के अध्यापक हैं?
हाँ हाँ। हाँ, मैं बीएससी बीएड हूँ, मैं मैथमेटिक्स और साइंस पढ़ाता हूँ, लेकिन कल्चरल एक्टिविटीज में मुझे पहले से ही रुचि थी और उसका मैंने शिक्षा में इस्तेमाल करने की कोशिश की है।
वो समझना भी बहुत जरूरी है कि आप किस विषय को पढ़ाते हैं और किस विषय के जो स्किल है उन स्किल के बच्चे की लाइफ में लेके आना, वो विषय मैटर नहीं करता आप कौन सा विषय पढ़ा रहे हैं। तो ये आपने काफी अच्छे तरीके से इस चीज को समझने की कोशिश की है और उसके ऊपर अलग-अलग तरीके से काम आपने किया है।
हाँ, हम मराठी में एक कहावत है, गरज ही शोधाची जननी असते। हम किसी चीज को क्यों ढूंढते हैं कि हमें जरूरत पड़ती है उसकी। तो मुझे ये जरूरत पड़ी थी कि मैं मेरे बच्चों को बहुत अच्छी तरह से कैसे पढ़ाऊं। इस सवाल का हल ढूंढने में मुझे ये Short Film या जो जो नवाचार मैंने किए उसके पीछे यही कारण था कि मैं मेरे बच्चों को दी बेस्ट तरीके से कैसे पढ़ाऊं।
ये सब कार्य आप किस समय कर रहे होते हैं विद्यालय में, किस तरीके से इस टाइम को आपने अलग से रखा है या कैसे?
जो टीचिंग का टाइम है तो वो टीचिंग का टाइम छोड़ के School छूटने के बाद या School शुरू होने से पहले, 11 से लेकर 5 तक अगर School होता है तो 11 से पहले या 5 के बाद ये सब डिस्कशन होते थे। फिर लोकेशन हंटिंग होती थी, फिर क्या क्या करना है, कैसे करना है, ये सब जिसको हम School टाइम कहते हैं, तो वो बिल्कुल इसका इफेक्ट Students के शिक्षा पर ना हो, इसका हमने पूरी तरह से ख्याल रखा। और या तो School से पहले या School छूटने के बाद ये जो फ्री टाइम रहता था इसमें यह किया। और ज्यादातर शूटिंग हमने हॉलीडेज में की है, सैटरडे संडे या जो भी हॉलीडेज है तो उस दिन शूटिंग के डेट्स हमने रखे, जिससे बिल, बिल्कुल भी बच्चों की पढ़ाई पे इसका कोई भी बुरा असर ना हो।
जी सर, तो सर आप डायरेक्टर होते हैं या बच्चे डायरेक्टर होते हैं, आपका रोल क्या होता है फिल्म में?
<laughs> ये बहुत बढ़िया सवाल पूछा था <laughs> पूछा है आपने।
मैं स्पॉट बॉय से लेकर डायरेक्टर और प्रोड्यूसर, इसमें से जो भी रोल करना है, जो भी जरूरत है, सिचुएशन की डिमांड जो है वो रोल मैं कर लेता हूँ। और मेरे बच्चे जो है वो मेरे बच्चे मेरे फिल्म के हीरो होते हैं, तो उनको ट्रीटमेंट भी हीरो के जैसे ही मैं देता था कि अगर वो हीरो है तो उसने दूसरा कुछ भी काम नहीं करना है। तो हर जो टीम थी, या साउंड है, लाइट है, या प्रोडक्शन टीम है, क्रिएटिव राइटिंग की टीम है, तो हर टीम में अलग-अलग बच्चे काम करते थे। तो वो उसी डिपार्टमेंट में वो एक्सपर्ट बन के आगे उनका करियर भी हो सकता है। तो इसका भी ख्याल हमने रखा था। और जिनको एक्टिंग करना है तो उनको बस एक्टिंग करना है, क्योंकि अगर मैंने उनको भी दूसरे कोई टास्क दे दिए तो उसका असर उनके एक्टिंग पे जरूर हो सकता है, तो वो ना हो, इसलिए इसलिए मैं कहता हूँ कि मेरे फिल्म के हीरो तो मेरे क्लास के बच्चे ही है और उनको हीरो जैसे ही ट्रीटमेंट मैंने देने की कोशिश की है।
तो सर कहाँ से आता है ये मोटिवेशन आप में इतना सब करने का?
मोटिवेशन दो बातें हैं। हर टीचर क्रिएटिव होता ही है, टीचर है तो वो क्रिएटिव पर्सन हंड्रेड परसेंट है और उसमें ये लगन होती है। मैं तो ये कहता हूँ कि किसी भी टीचर को उसके क्लास में जो पचास, साठ, सत्तर जो भी स्टूडेंट है, उन बच्चों को, उन बच्चों में मैंने मेरे बेटे का या मेरी बेटी का चेहरा देखना शुरू किया तो मुझे दूसरे किसी भी मोटिवेशन की जरूरत नहीं है। वो खुद खुद ही के मेरे बच्चों को मुझे ये देना है, मेरे बच्चों को मुझे, जैसे माता पिता सोचते कि नहीं मेरे बच्चों को दुनिया में द बेस्ट जो चीज है वो देनी है, तो मैं ये सोचता हूँ कि ये सारे मेरे बच्चे हैं और इनको द बेस्ट जो चीज है वो मुझे देनी है। बस यही मेरा मोटिवेशन है, दूसरा कुछ भी नहीं है।
एक सवाल और जान लेते हैं आपसे आखिरी। आप जिस तरीके से काम किए कर रहे हो, या मैं अपने बच्चों को अगर एडिटिंग करना या Short Film बनाना सिखाता हूँ, तो मुझे किस तरीके के कौशल की जरूरत होगी?
हम्म हम्म। सबसे पहली बात, आप में इच्छा शक्ति होनी चाहिए। ये आप कहीं से उधार नहीं ले सकते या किसी दुकान में जाके भी खरीद नहीं सकते। यह आपकी अंतरात्मा आपको बताएगी कि मेरे School के, मेरे देश के बच्चों के लिए मुझे ये करना है या नहीं करना है। तो ये इनबिल्ट आप में इच्छा शक्ति होनी चाहिए। अगर किसी को भी, किसी टीचर को या किसी स्टूडेंट को भी ये सीखना है कि Short Film कैसे बनानी है, तो पहले स्क्रिप्ट या आइडिया, जो सब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट चूज करना है, फिर उस पे स्क्रिप्ट बनाना है। स्क्रिप्ट बनाने के बाद आपको, अभी तो मोबाइल पे शूटिंग होता है, तो मोबाइल पे आप जो सीन है, shot one, shot two, shot three, ऐसे सीन आप मोबाइल पे शूट करो। आपके पास स्क्रिप्ट है, डायलॉग लिखे हुए हैं, तो बहुत ही इजी हो जाएगा। उसके बाद ये सब वीडियो जिसको हम जुड़ाना बोलते हैं उसको कहते हैं एडिटिंग। तो एडिटिंग कैसे करनी है ये तो अभी मोबाइल पे ही बहुत सारे ऐप आप देख सकते हो। बस थोड़ी सी ट्रेनिंग है, थोड़ा सा आपको सीखना है, एक या दो दिन में ये आप आराम से सीख सकते हैं।
और जो टीचर है या बच्चे हैं उनमें क्रिएटिविटी इतनी होती है कि वो आराम से स्क्रिप्ट अच्छी तरह से लिख सकते, क्योंकि आइडिया भी उनका होता है, तो स्क्रिप्ट भी लिख सकते हैं और डायलॉग भी लिख सकते हैं। तो बस एक या दो दिन का ट्रेनिंग अगर आप ले लो तो आप कौन सा भी टीचर या कौन सा भी स्टूडेंट अपने एंड्रॉयड मोबाइल पे इजी वे Short Film बना सकता है। बिल्कुल आसान है। दिक्कतें तो आएगी, जैसे मुझे भी आई थी कि मुझे तो <laughs> मुझे तो कुछ भी पता नहीं था कि स्क्रिप्ट कैसे लिखा जाता है या एंगल कैमरा क्या होता है, शूट कैसे किया जाता है, वीडियो एडिट कैसे होता है, ये भी मुझे मालूम नहीं था। Short Film किस सब्जेक्ट पे बनानी है, ये तो बहुत बड़ा चैलेंज होता है कि उसमें सामाजिक संदेश भी होना चाहिए, शिक्षा भी होनी चाहिए। बहुत बार ऐसे भी हुआ कि हमने लोकेशन लगाया है, शूटिंग किया तो रिटेक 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 हो रहे थे, तो बच्चे तो कहते थे कि पहले तो उनको फैसिनेशन होता कि मुझे हीरो बनना है फिल्म में, हीरोइन बनना है, लेकिन जब वो देखते हैं कि इतनी बड़ी मेहनत है, कभी धूप में काम करना पड़ता है, कभी बारिश में काम करना पड़ता है, कभी रात में काम कर, करना पड़ता है, कभी रास्ते पे काम करना पड़ता है, तो जिनको रुचि होती है मन से वही टिकते हैं, जो फैशन समझ के आते हैं वो तो भाग जाते हैं। और कभी-कभी ऐसा भी होता था कि आसपास का शोर शराबा भी बहुत होता था, तो साउंड में इंटरप्शन होता था, तो ऐसी दिक्कतें तो आती है, लेकिन कहते हैं कि डर के आगे जीत है। तो आप अगर हाँ, तो आप इसके आगे जाओगे तो 100% आप जीत सकते हो।
जी। तो सर ये भी कह सकते हैं कि Short Film तो एक माध्यम है, लेकिन Short Film के साथ साथ में बच्चों में और कौन कौन सी स्किल है वो डेवलप हो रही हैं, वो भी बहुत इम्पोर्टेंट पार्ट निकल के आ रहा है आपकी बात के साथ।
हाँ। हाँ, बच्चों में जो भी स्किल है कि अगर कोई राइटर है तो उसका वो स्किल डेवलप होगा, अगर कोई डायरेक्टर है तो वो स्किल डेवलप होगा। अगर ये ये जो कोई लाइट का काम करता है, कोई मेकअप का काम करता है, या कोई तो वो फिल्म जो बनी है तो अभी वो कहाँ भेजनी है, तो अभी तो अपॉर्चुनिटी बहुत है। कोई भी अगर Short Film अपने मोबाइल पे बनाई तो हर स्टेट में राज्य पुरस्कार उसे Short Film का अलग सेक्शन है, नेशनल अवार्ड में भी आप भेज सकते हो।
हम्म।
इतना ही नहीं, ऑस्कर अवार्ड में भी अभी मोबाइल या Short Film में अलग सेक्शन है। तो only the sky is the limit. तो इतने सारे चांसेस है कि बच्चों में करियर डेवलपमेंट भी बहुत हो सकता है, उनका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है, उनका कम्युनिकेशन स्किल बढ़ता है।
हम्म।
और सबसे अच्छी बात यह है कि जिस विषय पर आ, आप ये फिल्म बनाते, वो जो समाज मूल्य है वो जिंदगी भर बच्चे नहीं बोलते। ये बाकी प्राइज है, अवार्ड है, ये सारी बातें उतना महत्व नहीं रखती, लेकिन Short Film के माध्यम से हम अच्छा नागरिक बच्चों को इस देश के लिए बना सकते हैं, ये बहुत बड़ी बात।
तो सर कैसा लगा आपको अभी?
<laughs> मुझे तो बहुत खुशी इस बात की है कि एक छोटे से तबके में मैं एक छोटा सा काम कर रहा हूँ, उसको आपने इतना महत्व दे के मुझे राष्ट्रीय स्तर पर आपने बुलाया। और मैं ये आशा करता हूँ कि हर School में उस काम करने वाले जो टीचर है उनको ऐसा जरूर लगना चाहिए कि मेरे पास जो मोबाइल है उसमें इतनी बड़ी ताकत है कि मेरे बच्चों के लिए मैं इतना सारा काम उससे कर सकता हूँ। और ये Short Film के माध्यम से शिक्षा में बहुत बदलाव हम ला सकते हैं। तो Teachers ये आपकी और मेरी बातें सुन के मोटिवेट हो जाए और हर School में एक टीचर ऐसा हो कि जिसने बच्चों को लेकर उस School की एक Short Film बनाई है, तो ये पूरे देश में एक जिसे हम एक्टिविटी कहते हैं, तो ये एक्टिविटी बननी चाहिए और इससे हमारे बच्चों का और शिक्षा का बहुत ही भवितव्य उज्जवल हो, ये आशा मैं आपके माध्यम से और इस इंटरव्यू के माध्यम से करता हूँ।
तो सर अगले एपिसोड के लिए आप किसको नॉमिनेट करना चाहेंगे Digital Teacher Ki Kahani का हिस्सा बनने के लिए?
हाँ, अभी <laughs> जैसे मैं जिस स्टूडियो में बैठा हूँ तो ये हमारे मित्र है भूषण कुलकर्णी, तो ये Maharashtra के सभी डिस्ट्रिक्ट में जैसे टेक्नो सावी Teachers बनने में जिनको दिक्कत है तो उनको ट्रेनिंग प्रोग्राम्स वो चलाते हैं। और जैसे कि ये Short Film बनाने में भी ट्रेनिंग की थोड़ी जरूरत है, तो ऐसे भी ट्रेनिंग वो पिछले 10 साल से वो कंडक्ट कर रहे हैं। तो मैं उनको नॉमिनेट करूंगा कि आप भूषण कुलकर्णी सर, इनका जो अनुभव है इसके बारे में, तो वो आप आपके इंटरव्यू द्वारा पूरे देश तक फैलाएं।
जी सर, बहुत बहुत धन्यवाद। आप इस तरीके से काम कर रहे हैं, बहुत ही इंस्पायरिंग काम है आपका, और मैं आशा करता हूं कि मुझे ही नहीं सुनने वाले सभी लोगों को आपका काम जो है इंस्पायर करेगा। तो इस एपिसोड में हमने उमेश जी से जाना कि उन्होंने बच्चों की प्रतिभाओं को निखारने के लिए किस तरीके से टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया है। तो आज की चर्चा को यहीं विराम देते हैं इस सवाल के साथ, क्या आप भी अपनी कक्षा में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं? अगर हाँ, तो TechnoShala Foundation से संपर्क करें और बनिए Digital Teacher Ki Kahani का हिस्सा। इसी तरीके की इंस्पायरिंग और भी कहानियां सुनने के लिए लाइक और सब्सक्राइब बटन दबाना ना भूलें। नमस्ते, मिलते हैं अगले शनिवार दोपहर 2 बजे।